8087 instruction set co processor control instruction जासे कि हम जानते हैं यह handle करती है जो numeric process program होते हैं जो housekeeping programs होते हैं जासे कि flag manipulation process environment maintenance etc यह co processor control instructions होते हैं last में हमने 7 instructions कि इससे आगे हम instructions करेंगे जो कि my next instruction होगी वो है fincstp इस instruction का use modify करने के लिए किया जाता है top bit को जो status resistance में होती है और यह point करती है next status resistance को यानि अगर top bit 000 है तो stop जो काना stack top होगा वो ft 0 रहेगा next है fde cstp यह instruction अपडेट करती है top bit को top bit को 3 bits होती है न यह top bits को update करती है stack registers में के और point करती है जो previous register होता है stack का उसे show करेंगे यानि कि अगर top bit 100 है तो current stack top st 4 होगा और देखिए जो top bit modify होती है यानि कि 100 थी 011 है तो stack top st 3 रहे है next है ffrw f3 यह instruction mark करेगी tag field को जो भी operand stack register की tag पीड़ों में उन्हें mark करेगी और उन्हें empty करेगी नेक्स्ट है f9 यह instruction नौप instruction जो होती है corporate tester की उसे show करेगी कोई भी internal status जो होगा और control flag bits change होगी तो उसमें कोई भी change नहीं होने देगी यह जो इंस्ट्रक्शन होती है इसमें 16 clock cycles की जूरत होती है इस instruction को execute करने के लिए नेक्स्ट है fwait इस instruction का यूज 8087 को यानि busy pin की तरह यूज कर रहा है यह instruction यूज होती है 8087 के लिए 8086 को यह signal देती है कि 8086 वेट करें क्योंकि 8087 अपना task कर रहा है current operation perform कर रहा है तो 8087 को एक busy signal देगी busy pin जो होगी 8087 की वह हाई रहेगी यानि 8087 फिल हाल अपना खुद का काम कर रहा है जब अब इसलिए वह busy pin को हाई रखेंगी और जब वह 8086 का काम करने के लिए ready हो जाएगा तो फिर क्या करेगी फिर signal प्रोवाइड फेलेगी host CPU को जब एक्जिक्यूशन के लिए ready होगी अदरवाइस busy रहेगी जब तक वह अपना काम कर रहा है नेक्स्ट है FST ENV यह इंस्ट्रक्शन स्टोर करेगी को प्रोसेसर के एन्वाइरमेंट को एक destination memory location से जो specify होगी instruction से जो 8086 address mode के थूई होगी यानि यह इंस्ट्रक्शन कैश हो करती है पूरे status को जो पूरा इसका environment होता है environment control word status word tag word instruction pointer instruction of code instruction pointer data pointer और यह सब चीजियों को यह शो करेगी ठीक है ना यह शो करेगी यह इंस्ट्रक्शन जो की complete को प्रोसेसर के environment फोस्ट हो रखती है next time FLD ENV यह लोड करेगी environment को लोड एन्वाइरमेंट को लोड करेगी किसी भी को प्रोसेसर में इसके को प्रोसेसर में इसके environment को लोड करेगी और रीड करेगी environment content को जैसे कि उसका पर्टिकूल और फोर्मेट है उसके according उसे लेट करती है यह हमारे नेक्स्ट जो पार्टू की इंस्ट्रक्शन से यहां पर हमारा 8087 इंस्ट्रक्शन से कम्लेट हो जाएंगे थैंक यू थैंक यू फॉर वाचिंग इस वीडियो आप और वीडियो के लिए हमाने चैनल और लर्न और गो पे सब्सक्राइब कर सकते है थैंक यू